अस्सलाम वालेकुम friends, this is Meenaz and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे ही होंगे। आप सब अपना ध्यान रखिए और अपनी दुआओं में मुझे याद रखिए। आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ Paneer की वो रेसिपी जो हमारे घर में सबको पसंद है, और पसंद क्यों ना हो, क्योंकि ये रेसिपी बनती है Dhaba Style में। तो चलिए बनाते हैं Dhaba Style Paneer Masala। PaneerMasala बनाने के लिए हमें चाहिए 200 ग्राम Paneer, 2 medium size के प्याज चॉप किए हुए, 3/4 cup Dahi, 3/4 cup Milk यानी दूध, 2 tbsp अदरक लहसुन का पेस्ट, 2 medium size के टमाटर मिक्सी में पीस कर लेना है, ½ cup हरा धनिया लेंगे, 2 tbsp Suhana का Paneer Makhanwala Mix मसाला और इसके अलावा 1/4 टीस्पून Haldi Powder, ½ टीस्पून Kashmiri Red Chilli Powder, ½ teaspoon Zeera Powder और ½ टीस्पून Garam Masala Powder लेंगे। नमक हस्बे जायका और 2 से 3 tbsp Oil लेंगे। सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में Suhana का Paneer मसाले का एक घोल रेडी कर लेंगे। 3/4 cup दूध और 3/4 cup Dahi को एक साथ कर लें। अब इसमें Paneer Makhanwala Mix मसाले का 2 tbsp ऐड कर लें और इसे अच्छी तरह से मिलाकर एक तरफ रख दें। पैन गरम होते ही 2 से 3 tbsp तेल डाल दें। अब इसमें 2 medium size के प्याज जो कि चॉप करके रखा है वो डाल दें। जैसे ही प्याज थोड़ा सा नरम हो जाए तो इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल कर लेंगे। इसे अच्छे से भून लेना है ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन ख़त्म हो जाए। 2 medium size के टमाटर जिसे हमने मिक्सी में पीस के रखा है उसे भी हम इसमें शामिल कर लेंगे। टमाटर सॉफ्ट हो चुका है। अब इसमें सारे स्पाइसेस डाल देते हैं। Haldi Powder, Kashmiri Lal Mirch पाउडर, Zeera Powder और Garam Masala Powder डाल दें। 1 से 2 मिनट तक अच्छे से भून लें। मसालों को जितना आप अच्छे से भूनेंगे उतना ही टेस्ट में मज़े का होता है। किनारों ने ऑयल छोड़ना शुरू कर दिया है, इसका ये मतलब कि मसाला अच्छे से भून लिया गया है।
हमने जो दूध, दही और Paneer Makhanwala Mix का जो घोल रेडी किया था वो भी इसमें हम डाल देंगे। उसी बाउल में एक कप पानी लेते हुए पैन में ऐड कर लें। अब इसे अच्छे से मिला लें। इसमें हम हस्बे ज़ायका नमक डाल देंगे। अब इसे एक उबाल आने तक पकने देंगे। लिड से ढककर पकने दें। करीब सात आठ मिनट बाद इसे चेक कर लेंगे। मसाला पक चुका है। अब इसमें हम 200 ग्राम Paneer के क्यूब्स डाल देंगे। Paneer के साथ मसाले को पाँच से छः मिनट धीमी आंच पर ही पकाना होगा। इसमें चॉप किया हुआ हरा धनिया शामिल कर लें ताकि हरे धनिया का फ्लेवर मसाले में आ जाए। बस अब इसे लीड से ढककर पाँच से छः मिनट तक लो फ्लेम पर पकाएंगे। PaneerMasalaDhabaStyle में रेडी है। लच्छेदार पराठे के साथ परोसे या फिर तंदूरी रोटी के साथ खाएं, बहुत ही मज़े का लगता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलें, कमेंट ज़रूर करें। मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार है। अपने अजीज़ अकारिब में ये रेसिपी शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें और मेरे चैनल पर पहली दफ़ा आए हो तो SUBSCRIBE जल्द से जल्द करें। बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.